महीने रह गए हैं, ऐसे में तमाम नेताग चुनावी मूड में आ गए हैं जनता के भी जाकर अपने कामकाज का हिसाब किताब दे रहे हैं ऐसे में नियूस 18 ब्यार जारकन दी, जनता के हिस्से के सवाल पूछने और नेता जी के कामकाज का हिसाब किताब लेने के लिए मैदान में उतर चुकी है आज सीरीज में परताल करेंगे गुड़ा जिले की पौड़या हाट विदान सबाश्चित्र की जहां से प्रधी प्याधप पिछले 5 बार से विदाएक है और 2 बार ज्यारखन में मंतरी भी रह चुके हैं प्रधी प्याधप ने अपने कारेकाल में कई कामों को पूरा करने के दावे किये उने के दावों में कितना दम है इसको लेकर हमने पड़या हाट की जनता से बात की है देखे हमारी ये परतार शारखंड विधान सभाचुनाओं के मुहाने पर खड़ा है मुख्यमंत्री, मंत्री, MLA, पक्ष, विपक्ष, तमाम दलों के नेता एक बार फिर जारखंड के राजनतिक अखाड़े में कूद गए है हर कोई अपने पांस साल के काम के दावे कर रहा है हर मंत्री और विधायक पिछले पांस साल के काम को गिनवा रहे है MLA के हिसाब किताब में आज पारी है गुड़ा जिले के पुड़या हाट से विधायक प्रदी प्यादो प्रदी प्यादो पुड़या हाट सीट से लगातार पांच बार से विधायक है एक बार लोग सभाते सबस्ते रह चुके है याले की जार्खंड राजी के गठर के बाद से ही लगातार वो इस शित्र की जुनता का फ्रतिने रिद्व कर रही ऐसे में इनकी जिम्मेदारी भी ज्यादा बंती है प्रदी प्यादो ने इन 25 सालों में कितना काम किया है ये हम उनसे तो जानेगे लेकिन उनके दावों की हकीकत हम जनता से भी जानेगे कि वो जो काम के दावे कर रहे हैं क्या धरातल पर उतना काम हुआ है या फिर पुड़या हाट की जनता को आज भी विकास का इंतजार है विधाईक जी के दावे और जनता के सवालों का सिलसेदा शुरू करें उससे पहले प्रधी प्यादों की राजनितिक कुंडली देख लीजिए प्रधी प्यादों का सियाजे दुहास चात्र जीवन से राजनितिके इन्होंने शुरुआत की 2002 में बीजेपी की टिकट पर पहली बार लोकसभा सांसत बने 2005 में बीजेपी की टिकट पर पुड़या हाट से विधायर बने 2007 में बीजेपी छोड़ जेवियम में शामिल हो गए बाबुलालमराणी और अडिजिन मुंडा सरकार में मंत्री बने 2020 में जेवियम को छोड़ कर कॉंग्रिस में शामिल हो गए लगातार पांच बार पुड़या हाट से विधान सभाद चुनाओं ये जीत रहें चारखंडे राज़ बनने के बाद पुड़या हाट से प्रदीप यादो पांच बार से जीत रहें ऐसे में उन पर जिम्मेदारी भी जादा है तुमने सीधा सवाल किया कि आपने 25 साल के कारेकाल में कितना काम किया 25 साल पहले और अब के बुड़या हाट में कितना बदलाव आया है लेकि काम तो अनगिनत हैं जिसके नाम गिनाए नहीं जा सकते लेकिन कुछे काम जो सामने दिखता है जैसे जिस पार्क में आप खड़े हैं बड़ी मेहनत से इस पार्कों भी हम सबोंने सरकार से कह करके आगरे करके इस पार्क को बन भाया है और हमें लगता है कि गुड़या जिला के लिए यह अधूत है यूनिक है और आज पूरे गुड़या जिला का यह आकर्शन कर केंदर है आप भगल में देख सकते हैं कि जो गुड़या कालेज गुड़या है कि फरीधी पर एक मोडल कालेज मिलेगा वह भी हमने किया है उससे आगे थोड़े जाय तेन चार किलो मेटर तो आपको इंजिनियरिंग कालेज मिलेगा उससे पुड़या हट सेंटर में जाये तो वहां आपको इंडूर स्टेडियम मिलेगा कई बड़े काम है और सबसे बड़ा काम जो मुझे लगता है कि जो हमने किया है वो इस छेत्र के विगास के लिए जो सबसे आवर्शकता सबसे जरूरी था वो था सडकों का जाल विछाना जब हम पहली बारे मिले बनेते तो एक गाउम सडक नहीं थी और आज हम बड़े पूल कड़ोरों रुप्यों के लागत से हमने कराने का प्रियास किया जो आज भी लोगों को प्रमानिक्ता के तौर पर हम कह सकते को वो मेरे विकास का नमूनी के तौर पर खड़ा है विधायक जी ने जब इतने सारे काम गिरवाए तो लगे हाथों ने ये भी पूछ लिया इतना काम करवाए हैं तो आपकी छेतर की जनता तो आपसे काफी खुश होगी तो सुनिये उन्होंने क्या कहा अपना समर्तन देती है यही तो कारण है कि हम और सबसे बड़ा जो मेरे साथ प्लस है कि जनता से कलगाओ है मेरा आम लोगों से लगाओ है आम लोगों के लिए हम सरलता से साजिता से उपलब्द रहते हैं जिसका रण जनता हमें चाहती है और हमें लगता है कि यह लगाओ जीवन भर रहेगा क्योंकि सूचाई तक पहुंचाने का अगर किसी को स्रेज आता है तो पुरियाड की जनता को प्रदीप यादो लगातार पांच बार से जीत रहे हैं ऐसे में उन्होंने जो काम गिनवाए वो राजी और केंद्र दोनों राजी की सरकारों की द्रब से किये गए हैं लेकिन हमने सवाल किया कि आपको जो विधायक फंड की राशी मिलती है उसे आप शेत्र के विकास पर कर्च करते हैं या नहीं करते हैं हमारी जो छेत्र की जरूरत है हमीं लगता कि यह राशी भी कम पड़ जाती है और पीचले चार साल का तो एक रूप्या बचा नहीं इस साल भी जो रासी हमें मिली थी लगबग वह रासी भी सुकृत हो गई है उसकी भीयोजनाय प्रारम हो गई है और हमें लगता है कि एक एक काम हम समोने प्रारम किया है विधायक जी अपने काम को चाहे कितना भी गिनवाले विपक्ष उनके दावों को पूरी तरफ से जूठा बताता है ऐसे में हमने अगला सवाल विपक्ष को लेकर ही पूछ लिया ऐसा नहीं कह सकते कि अच्छे काम करने वाले के साथ सारे लोग खड़े होते हैं अब उनके मन के मुताबिक जो चीज़े ना हो तो फूर लोग कहीं न कहीं छेद खोजता है चिद्र खोजता है और ऐसे लोगों की कमी नहीं है और ऐसे लोग रहने भी चाहिए वो भी आपको ताकत देता है काम के इतने दावों के बीच हमने ये जानने की कोशिश की कि क्या उन्हें किसी काम को नहीं करवा पाने का मलाल भी है जिसे वो आने वाले समय में पूरा करना चाहेंगे इतनी अच्छी रहे कि लोगों को प्राइबेट बना जाना पड़े ये सारी मन में टीस रहती है लेकिन सब पूरा हो सकता ऐसा नहीं है प्रयास करते हैं उसको पूरा करने की विधायक प्रधी प्यादों के दावों के बाद अबारी थी उनके दावों की हकीकत जाननी की ऐसे में हम सीधा पूरे आहाट की जोनता के पास पहुँचे और विकास के दावों पर ही पहला सवाल कर लिया यहाँ पे मानिय विधायक जी की द्वारा जो विकास हुआ है 25 साल विज किसी भी आप योजनाओं में जाये मानिय विधायक जी का ही हाथ है सड़क से लेकर सदन तक रोड, नाला, विजली, पानी जितनी भी यहाँ पे है मानिय विधायक जी की द्यावा देन है उन्हीं के क्या हुआ है लोग कहते हैं कि परदीव्यादब 25 साल रह गये लेकिन बहुत कुछ काम शेतर में नहीं हुआ है प्रदीव्यादब जब से विधायक बने हैं उसके पहले यहाँ पर कहीं कुछ नहीं ठा और जब से बने हैं तब से आज तक जब भी कोई चलक जाईए किसी स्कूल को देखिए किसी बास तुसकाले को दीखिए कहीं कोई काम देखिए सब जगह प्रदीव्यादब का ही गेन है जो कि आज हर जगह दिकास यहाँ बहुत जादे किये हूँ इसमें कोई दोमत नहीं है दोहजार के पहले इस पोड़ियाटबजार को आप देख रहे हैं एक टांसफर्मर था अभी इस छेत्र में कम से कम तो पांसजा टांसफर्मर लगवाए हैं यानि विद्दूत पे आत्म निर्भर बनाये हैं लोगों को इस छेत्र में जितनी भी नदियां थी पूल कहीं न नहीं था, कीचर था, कादो था, पसु फस जाता था, आदमी के तो बात ही दूर है, वहाँ पर PCC रोड बनवाए, एस्टेडियम बनवाए, बच्चों को खेलने के लिए, पार्क बनवाए पुड़या हट के शहरी इलाकों की पब्लिक तो उनके काम से खुश दिखी, लेकिन इसके साथ ही विधायक जीसे कुछ दिमांड भी करती मंतरी बन जाए हम लोग का, और यहाँ पर ग्रियोशन कॉलेज बनना बहुत ही ज़री है, उमीद करते हैं भईया, ग्रियोशन कॉलेज यहाँ बनवा देंगे शेहरी इलाकी के बाद हमने ग्रामेड शेत्रों का रुख किया तो यहाँ की पब्लिक की राय शेहरी इलाकी की पब्लिक से काफी अलग थी स्ट्याइम बना दिये शलकों का जाल विष्ञाएं और इंजिरेणिंग कोलेज बनवाए है, वो अपना उपलदी बताए, एक इस्ट्यडियम उसके अलवाद उनको बताने लाएक और एक कोई भी चीज नहीं, आप सडक जाईए, गावेड यहाँ सडक जाईए, देखिए पढ़ाई से लेकर विरुजगारी को लेकर जब हमने यहां की जुनता से सवाल किया तो प्रदीप यादों पर लोग सवाल दागडे लगे प्रदीप यादों के काम के दावों और उन दावों पर जनता की राय जानने के बाद इतना तो तैय है कि यहां की जनता की राय प्रदीप यादों को लेकर अलग अलग है ऐसे में उनके दावों पर जनता अपनी मुहर लगाती है या नहीं ये तो चुनाव के नतीजे बताएंगे तो फिलाल MLA के हिसाब किताब में इतना ही अगली बाद किसी और विधान सवा में किसी और विधाय के काम काच का हिसाब लेंगे MLA के हिसाब किताब कारिकरम में पुड़े आहट विधानसवाद से न्यूज 18 वारकंट के लिए गौरव जहा की रिपोर्ट